फॉक्स रिकैप्स में आपका स्वागत है। आज मैं एक छोटी फ़िल्म के बारे में बताऊँगा, जिसका नाम है द सीक्रेट नंबर, साल 2012 में रिलीज़ हुई थी। डो साइमन एक मेंटल इंस्टीट्यूशन से एक फ़ेमस साइकियाट्रिस्ट। उसे अपने गुजरे हुए दिनों की याद आ रही है और पता चलता है कि पहले सीन में दिखाए गए छोटे बच्चे वही खुद था। डो साइमन कार दुर्घटना से बच गए थे, लेकिन उन्हें इससे गहरी ट्रॉमा हुई थी, क्योंकि वह आज भी उसे याद करते हैं। उसके साथ हम उसके एक मरीज़ से मिलते हैं। प्रोफेसर एरसहेम, जो एक बुद्धिमान गणित विद्वान हैं, उसे बड़े इरादे और फोकस के साथ बोर्ड पर लिखते हुए दिखाया जाता है। लिखने के बाद प्रोफेसर एरसहेम ने बोर्ड को डो साइमन ने उल्लेख करते हुए कहा कि यह व्यर्थ है। हम देख सकते हैं कि वह एक से नौ तक की संख्याओं को कई बार लिख चुके हैं। साइमन उस पर नज़र डालता है और अपने पेशेंट की वर्क को अच्छा बताता है। फिर प्रोफेसर से पूछा कि क्या उसे गलत लग रहा है। चिढ़े हुए स्वर में प्रोफेसर एरसहेम टिप्पणी करता है कि इसमें छिपी हुई संख्या नहीं है। ब्लीम प्रोफेसर इस रहस्य संख्या के बारे में बहुत बात करते हैं, लेकिन इसके अस्तित्व को साबित नहीं कर पाते हैं। वह बस जवाब देता है कि उस पर भरोसा करना होगा क्योंकि वह एक गणितज्ञ है, न कि कोई पागल। बाद में घर पर जो साइमन प्रोफेसर एरसहेम के इतिहास पर विस्तृत शोध कर रहा है। उसे ये जानकर हैरानी हुई कि प्रोफेसर एक आम गणितज्ञ नहीं है, बल्कि उन्हें कई गणितज्ञ पुरस्कार मिले हुए हैं। उन्होंने फील्ड्स मेडल भी जीता है, जो नोबेल प्राइज के बराबर होता है, लेकिन गणितीय समुदाय में। आगे की खुदाई के बाद जो साइमन को ये भी पता चलता है कि प्रोफेसर को कभी भी मानसिक बीमारी या भावनात्मक ट्रॉमा का कोई इतिहास नहीं था। यह सवाल उठाता है कि क्या प्रोफेसर वास्तव में अस्थिर थे या उन्हें बंद कर दिया गया था क्योंकि उनके निष्कर्ष किसी के लिए खतरा थे। अगले दिन डो साइमन फिर से प्रोफेसर एरसहेम के साथ रहस्य संख्या पर बातचीत कर रहा है। थोड़े से पूछने के बाद प्रोफेसर ने बताया कि संख्या बी एल ई एम नियमित संख्याओं तीन और चार के बीच में है, इसलिए गिनती करते समय ये एक, दो, तीन, बी एल ई एम चार, पाँच आगे बढ़ते हुए होगा। एक ही सुपरनेचुरल थ्योरी सुनकर बोर हो गए थे डो साइमन उठता है और प्रोफेसर को इसे साबित करने के लिए कहता है। वह जेली बीन्स का एक जार लेकर उससे कहता है कि बीएलईएम नंबर की बीन्स संख्या को अलग करने का आदेश देता है। शुरुआत में प्रोफेसर एरसहेम खुदमुखी यकीन रखते हैं कि वह काम कर सकेंगे और फलियों को व्यवस्थित करते हैं। हालाँकि संघर्ष करने के बाद उसे बीएलईएम संख्या को संरेखित करने में असमर्थी हो जाता है, इसलिए वह गुस्से में सब कुछ फेंक देता है। डो साइमन प्रोफेसर का मजाक उड़ाते हैं कि उन्हें साबित करने में नाकामयाबी हो रही है क्योंकि ऐसा नंबर नहीं है। लेकिन एक गुस्साए हुए प्रोफेसर ने मुंहतोड़ जवाब दिया कि उसे इसे साबित करने में सक्षम नहीं होने दिया गया क्योंकि कोई बाहरी ताकत उसे रोक रही थी। डो साइमन उसके दावों को खारिज करते हैं कि वह पूरे समय उसके साथ थे और कोई उसे रोकने वाला नहीं था।
उस गर्मागर्म बातचीत के बाद प्रोफेसर ने डॉक्टर से पेंसिल और पेपर मांगा ताकि वह अपनी रिसर्च जारी रख सके, लेकिन डॉ साइमन बस ये कहते हुए सत्र समाप्त कर देता है कि उसे लेखन सामग्री के बारे में कुछ दिनों में सोचना होगा। तभी प्रोफेसर को बिखरी हुई जेली बीन्स के पास ज़मीन पर काला मार्कर नज़र आता है। सुरक्षा गार्ड आते ही प्रोफेसर एरसहम मार्कर के पास जाता है और इसे चुपके से छिपा लेता है। प्रोफेसर को अपने कमरे में ले जाने से पहले उसने पागलपन से अपने मुँह में जेली बीन्स का एक गुच्छा भर लिया, जो डो को हैरान करता है। द वर्स द्वारा संचालित। इस बीच फर्श पर बिखरी हुई जेली बीन्स डो साइमन फिर से दुर्घटना का शिकार हो गया। उस दिन जब पुलिस शव लेने पहुँची, एक जवान डॉक्टर साइमन ने सड़क से एक बराबर जेली बीन उठाई। यह उस आदमी द्वारा गिराया गया था जिसे उसकी कार से टक्कर मिली थी। अगले दृश्य में डो साइमन काम से थका हुआ घर जाने की तैयारी कर रहा है। जब वह लिफ्ट से नीचे जा रहा था, तब चौथी मंजिल से तीसरी मंजिल तक पहुँचने में असामान्य लंबा समय लग रहा था। ये उसे उलझाता है और वह मिस्ट्री नंबर की विश्वसनीयता पर सोचने लगता है। द वर्स द्वारा संचालित। साइमन रहस्यमय संख्या के बारे में और जानकारी निकालने लगता है। उसे पता चला कि प्रोफेसर एरसहेम को वाकई एक कॉन्फ्रेंस में गिरफ़्तार किया गया था। इसके बाद उसने प्रोफेसर के साथ अपनी बातचीत की कई रिकॉर्डिंग सुनना शुरू की। एक साक्षात्कार में प्रोफेसर एरसहेम ने कहा था कि नंबर बी एल ई एम ही ब्रह्मांड की मूल बुनियाद है। उन्होंने ये भी कहा है कि गैलेक्सी में कई आयाम होते हैं, लेकिन एक सामान्य इंसान उन्हें नहीं देख सकता। उन्होंने कहा है कि अन्य आयामों का अन्वेषण नहीं कर पाने की मुख्य वजह सही गणित की कमी है। उन्होंने बताया कि रहस्यमय संख्या बी एल ई एम का पता लगा लिया जाए तो मानव अन्य आयामों में यात्रा करके उन्हें खोज सकते हैं। ब्लीम नंबर की खोज से मानव टाइम ट्रेवल और लाइट से भी तेज़ी से संचार करने की क्षमता प्राप्त करेंगे। साइमन रिकॉर्डिंग में खूब खोया हुआ है, उसे अपनी मेज पर एक चींटी का ध्यान पड़ता है। उसके दयालु होने के कारण वह एक कागज़ के टुकड़े से उसे सावधानी से उठाकर उसे सुरक्षित रूप से खिड़की से बाहर फेंक देता है। अगले दृश्य में एक थका हुआ डो साइमन एक बार में कुछ पेय पी रहा है। उसे हाल की घटनाओं से तंगी महसूस हो रही है, इसलिए वह दिमाग साफ़ करने के लिए ब्रेक पर है। जैसे ही वह कुछ मूंगफली खोल रहा होता है, उसमें से एक अचानक हिलता है और बिना किसी बाहरी ताकत के खुद को खोल देता है। डॉक्टर को अलौकिक अनुभव से तुरंत झटका लगता है, लेकिन उससे पहले वह खुद को शांत कर पाए, उसे प्रोफेसर नज़र आते हैं। एरसहेम बार के खिड़की पर कुछ गणितीय कैलकुलेशन लिख रहा है। वह तुरंत उठता है और प्रोफेसर की पीठ पीछे जाना शुरू करता है। थोड़ा पीछा करने के बाद जो साइमन एक शांत गली में पहुँचता है। जैसे ही वह थोड़ा आगे बढ़ता है, उसे अपने बचपन की वही दुर्घटना के बारे में एक टेलीविज़न समाचार दिखता है। खबर में बताया गया है कि उस बुज़ुर्ग व्यक्ति की पहचान तीन दिनों से भी नहीं हुई थी, जिसे कार ने मारा था।
फिर वह अपने छोटे बच्चे को विचित्र समाचार देखते हुए देखता है। पता चला कि डॉक्टर को सिर्फ़ एक बुरा सपना आ रहा था और फ़ोन कॉल से उसकी नींद खुल गई। वहाँ उसे बताया जाता है कि प्रोफेसर एरसहेम अपने कमरे से गायब हो गए हैं। इसी तरह उनके सपनों में कुछ सच्चाई होती है। फिर डॉक्टर तुरंत मेंटल इंस्टीट्यूशन की ओर जाता है। पहुँचने के बाद वर्कर जीन ने बताया कि वे प्रोफेसर को ढूँढने के लिए दूसरी बार स्वीप शुरू करने जा रहे हैं। उन्होंने ये भी बताया कि प्रोफेसर बिस्तर की जाँच के दौरान मौजूद थे और उन्होंने किसी और को कमरे में नहीं आने दिया था। अब सवाल उठ सकता है कि प्रोफेसर जैसे बूढ़े और नाजुक आदमी इतनी हाई सुरक्षित सुविधा से कैसे भाग गए, यह डो। जब दोनों कमरा नंबर 304 की जाँच करने पहुँचते हैं तो उन्हें दीवारों पर लिखे गणितीय समीकरणों और सूत्रों से हैरानी होती है। लगता है कि प्रोफेसर ने मार्कर के साथ अपने शोध को पूरी रात लगातार जारी रखा। निरीक्षण के बाद डॉक्टर को मेज पर तीन जेली बीन्स मिलते हैं, जो उनके कमरे में मौजूद थे। उसे फर्श पर मार्कर कैप भी मिलता है, जो उसे उसकी बचपन की दुर्घटना की याद दिलाता है। फ्लैशबैक में उन्होंने एक काले मार्कर को उठाया जिसकी टोपी गायब थी। अचानक उसे सब कुछ याद आ जाता है और उसे पता चलता है कि अभी क्या हुआ है। साइमन समझने में लगा हुआ है, जीन मेज से बीन्स में से एक उठाती है। साइमन ने उसे छूने से मना किया, वह इसे हवा में उछालता है और इसे खाता है। हालाँकि साइमन अभी भी मेज पर तीन जेली बीन्स देखता है, जैसे कोई उन्हें नहीं खाया हो। फिर उसे अपनी बचपन की एक्सीडेंट याद आती है। द वर्स द्वारा संचालित। जेली बीन्स पूरी सड़क पर बिखरे हुए हैं और मृतक व्यक्ति का चेहरा आखिरकार दिखाया गया है। यह खुद प्रोफेसर एरसहेम है। अब जिन लोगों को अभी भी उलझन है, मैं समझाता हूँ। द वर्स द्वारा संचालित। एरसहेम एक समय यात्री है, जबकि उसे अस्थिर होने के लिए मानसिक संस्थान में बंद कर दिया गया था। वह वास्तव में जीनियस था और उसे कुछ ऐसी चीज़ें पता थी जो कोई अन्य इंसान सोच नहीं सकता था। उनका जीवन भर का सिद्धांत, गुप्त संख्या बी एल ई एम, हमेशा सही था और उनकी समय यात्रा की धारणाएँ भी सच निकली। क्योंकि साधन नहीं मिले उसे अपने शोध को आगे बढ़ाने के लिए, वह सिद्धांत साबित नहीं कर पाया था और सब लोगों द्वारा हँसी उड़ाई गई थी। हालाँकि, जब उसे अंततः काले मार्कर मिल गया, तब उसने अपनी सभी गणितीय क्षमताओं का इस्तेमाल करके ब्लीम की खोज की। ब्लीम समय यात्रा का केंद्र बिंदु होने के कारण उसने अलग समय अवधियों के बीच जाने के लिए इस्तेमाल किया। इस उदाहरण में वह समय पर वापस चला गया। डॉ। साइमन का भूतकाल जहाँ उसे दुर्भाग्य से उसकी खुद की कार से मौत हुई थी। समय यात्रा में सफलता हासिल कर लिया, लेकिन नियम भूल गया। द वर्स द्वारा संचालित।